हेलो व्यूअर्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इंस्टेंट bread gulab jamun की रेसिपी। सिर्फ 15 मिनट में बहुत ही आसानी से और कम Ingredients का इस्तेमाल करके बहुत ही टेस्टी gulab jamun बनकर तैयार हो जाएंगे। यकीन मानिए, जब आप इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये gulab jamun ब्रेड से बने हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। gulab jamun बनाने के लिए हमने ब्रेड की 15 स्लाइस ली है। देखिए, हमने यहाँ पर मैदे की ब्रेड ली है। अगर आप चाहें तो आटे की ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैदे की ब्रेड से ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। हमने जो ब्रेड ली है उनकी किनारियों को हम कट कर लेंगे। इस तरह से आप कैंची की मदद से कट कर लें या तो फिर किसी शार्प नाइफ़ की मदद से भी इसकी किनारियों को कट कर सकते हैं। तो इस तरह हमने ब्रेड की किनारियों को अलग कर लिया। gulab jamun बनाने में हमें इन किनारियों का इस्तेमाल नहीं करना, लेकिन इसका इस्तेमाल करके आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। इसके इस्तेमाल से ब्रेड क्रम्स कैसे बनाएं उसकी वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड की हुई है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब हमने एक मिक्सी का जार लिया है, तो ब्रेड्स को हम तोड़कर मिक्सी जार में ऐड करेंगे और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने सारी ब्रेड को मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे 50 ग्राम मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर को पहले हम ब्रेड के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप मिल्क पाउडर ऐड ना करना चाहो तो इसकी जगह आप मावा यानी कि खोया का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो अच्छे से हमने इसे ब्रेड के साथ मिक्स कर लिया। अब हम इसका डो तैयार कर लेंगे। तो डो तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर कच्चा दूध लिया है। थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करते जाएंगे और इसका डो बनाएंगे। देखिए, आप यहाँ पर कच्चे दूध की जगह बॉईल किया हुआ दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दूध को बॉईल करने के बाद रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा। देखिए, अगर आपके पास मिल्क पाउडर अवेलेबल ना हो तो आप उसे स्किप करके 2 से 3 टेबलस्पून जितनी फ्रेश मलाई भी ऐड कर सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि इस डो को तैयार करने के लिए हमने एक कप दूध लिया था, लेकिन हमने सिर्फ आधे कप दूध का इस्तेमाल किया है। इस स्टेज पर हम इसमें एक टेबलस्पून घी ऐड करेंगे और घी ऐड करने के बाद हमें इस डो को एक से दो मिनट के लिए लगातार मसलते रहना है। तो इस तरह से इसे मसलते रहेंगे ताकि जो डो है वो सॉफ्ट और ग्रीसी हो जाए। तो हमने जो डो तैयार करके रखा है उसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह से उसे बोल का शेप देकर gulab jamun बनाएंगे। देखिए, gulab jamun बनाते वक्त एक बात का ध्यान रखेंगे कि इसमें क्रैक ना रह जाए। अगर इसमें क्रैक रह जाएगा तो तलते वक्त gulab jamun फट भी सकते हैं। और हाँ, gulab jamun हम थोड़ी छोटी साइज़ के बनाएंगे क्योंकि चाशनी में ऐड करने के बाद इसकी साइज़ थोड़ी बढ़ जाती है। तो इस तरह से हमने एक gulab jamun बनाया और बाकी के डो में से हम इसी साइज़ के gulab jamun बनाकर तैयार करेंगे। अब हम चाशनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी के लिए हमने 300 ग्राम चीनी ली है। 300 ग्राम चीनी के लिए हम ऐड करेंगे 300 ml पानी, यानी कि अगर आप मेज़रिंग कप से पानी ले रहे हैं तो डेढ़ कप पानी ऐड कर दीजिएगा। इसे एक बार स्टर कर लेंगे और चीनी को इसमें मेल्ट होने देंगे। तो यहाँ पर चाशनी को पकते हुए सिर्फ दो मिनट हुई है। आप देख सकते हैं कि चीनी इसमें अच्छी तरह घुल चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें फ्लेवर के लिए एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे। देखिए, चाशनी बनाते वक्त हम खास ध्यान रखेंगे क्योंकि हमें इस चाशनी को ज़्यादा पतला नहीं रखना और ना ही हम इसे ज़्यादा गाढ़ा रखेंगे। जब इसमें चीनी मेल्ट हो जाएगी तो चीनी मेल्ट हो जाने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। अगर आपने इस चाशनी को ज़्यादा पतला रख लिया और gulab jamun तलने के बाद जब इसमें ऐड करेंगे तो gulab jamun जो है वो गिलगिले से हो जाएंगे, यानी कि चाशनी में ऐड करने के बाद कुछ ज़्यादा ही सॉफ्ट हो जाएंगे। और अगर आपने इसे ज़्यादा गाढ़ा कर दिया, यानी कि इसे एक तार की या फिर दो तार की चाशनी बना दी, तो gulab jamun चाशनी को सोस नहीं पाएंगे। तो बस इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमें एक तार की चाशनी भी नहीं बनानी, ना ही दो तार की चाशनी बनानी है। बस ऐसी चाशनी बनाएंगे जो थोड़ी सी चिपचिपी हो, यानी कि चीनी मेल्ट होने के बाद लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे। तो हमने जो ब्रेड्स ली थी उसमें से हमने इतने gulab jamun बनाकर तैयार कर लिए। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो हमने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है और एक एक करके हम इसमें gulab jamun ऐड करते जाएंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इनको गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। क्योंकि हमने यहाँ पर gulab jamun को फ्राई करने के लिए तेल का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो इन्हें घी में भी फ्राई कर सकते हैं।
तो केयरफुली हम इसकी साइड्स को चेंज करते हुए हर तरफ से इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक gulab jamun फ्राई करेंगे और फिर इन्हें तेल में से निकाल लेंगे। तब देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी जो चाशनी है वो भी गर्म ही है। तो gulab jamun ऐड करते वक्त आप चाशनी को थोड़ा गर्म रखिएगा और तेल में से निकालने के बाद गर्मा गर्म gulab jamun को इसमें ऐड कर दीजिएगा। तो चाशनी में सारे gulab jamun ऐड करने के बाद हम गैस की फ्लेम ऑन कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे चाशनी के साथ दो मिनट के लिए और पकाएंगे। चाशनी में gulab jamun ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए इसे और पका लिया। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे कवर करके रखेंगे। कम से कम 20 मिनट के लिए इसे रख दीजिएगा ताकि gulab jamun जो है वो चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। Gulab jamun को ज़्यादा देर तक चाशनी में रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, लेकिन अगर टाइम की शॉर्टेज है तो 20 मिनट के लिए तो इसे चाशनी में रहने ही दीजिएगा। तो खाने के लिए तैयार है झटपट बिना किसी झंझट के और कम Ingredients का इस्तेमाल करके बने हुए instant bread gulab jamun. Video पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और इस आसान रेसिपी को फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद हमारे साथ कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। और प्लीज़ जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।